खड़े होकर पानी पीने से पहले ये वीडियो जरूर देखें अच्छा दोस्तों सच सच बताईएगा जब आप पानी पीते हैं तो क्या आपको ये खयाल होता है कि खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए? किमकि उस दुनिया के आधी से ज़्यादा आबादी को ये बात मालूम है कि खड़े होकर पानी पीना हमारे लिए अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी लोग जाने अंजाने में खड़े होकर ही पानी पीते हैं और अगर आप भी उनमें से एक हैं तो कॉमेंट में अपना नाम लिखना न भूलिए जनाब कहने को तो ये बहुत आम बात है पर यही बात जो आम है न वो आपकी जिन्दगी की सबसे बड़ी परिशानी बन सकती है और स्वे परिशानी क्यों? खड़े होकर पानी पीने की ये छोटी सिला परवाही आपकी जान तक ले सकती है लाखों लोग इसी से हर साल मर रहे हैं ये सब कैसे होता है? चली जानते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को जरा सा भी छोड़ाना तो बहुत दिक्कत हो जाएगी इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा और हाँ, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें नरसरी क्लास में पढ़ने वाला छोटा सा बच्चा भी बात जानता है कि पानी हमारे शरीर के लिए बहुत जादा जरूरी है हम बिना खाई तो जिन्दा रह सकते हैं लेकिन बिना पानी के जादा समय तक जिन्दा रह पाना बहुत ही मुश्किल है शरीर को बेहतर तरीके से काम करने के लिए पानी की जरूरत होती है लेकिन आपके शरीर को कितने पानी की जरूरत है ये बात कई अलग-अलग प्रकार की चीजों पर निर्भा करती है जैसे कि आपके उम्र क्या है, आप किस तरह के वातावरण में रहते हैं, जहां पर रहते हैं वहां का मौसम कैसा है और आप किस तरह के काम करते हैं? यानि कि दिन भर में आप किस तरह के फिजिकल एक्टिविटी करते हैं? स्टडीज में पाया गया है कि नॉर्मल इंसान को दिन भर में कम से कम आठ से बारा गलास पानी तो जरूर पीना चाहिए और एक इंसान को कितना पानी पीने की जरुवत है, इसका अंदाजा हम उसके वजन से लगा सकते हैं. जहां 20 किलो वजन के हिसाब से 1 लीटर पानी पीना चाहिए, यानि कि अगर आपका वजन 50 किलो है तो आपको दिन भर में 5.5 लीटर पानी पीना चाहिए. अगर आप 60 के लोके हैं तो 3 लीटर पानी पीना चाहिए. रिसर्च में बताया जाता है कि महलाओं को रोजाना लगभग 2.7 लीटर पानी की जरुवत होती है. वहीं एक पुरुष को रोजाना करीब 3.7 लीटर पानी की आवशक्ता होती है. अब कई लोगों के दिमाग में य अच्छी से खाना चाहिए. ठीक उसी तरह एक ही बार में पूरा गलास पानी का टकने की बजाए. उसे एक एक घूंट करके आराम से धीरे धीरे पीना चाहिए. और एक गलती जो हम सब करते हैं. जहां लोग खड़े होकर पानी पीते हैं, वो तो कभी नहीं करना चाहिए. ह अर्थराइटिस का खत्रा बढ़ जाता है. इसलिए पानी को हमेशा तीन से चार सांस में पीना चाहिए. असल में जब हम एक बार में ही ज़्यादा पानी पी लेते हैं, तो पानी किड्नी से फिल्टर हुए बिना ही पेशाब की रूप में बाहर निकल जाता है. जब गर्म पानी पीते हैं, तो इससे बढ़िया बात कुछ नहीं हो सकती. परन्तु आपको ना ही बहुत ज़्यादा गर्म पानी पीना है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा. क्योंकि जब आप बहुत ही ज़्यादा ठंडा या फिर गर्म पानी पीते हैं, तो शरीर पहले उसे नॉ पानी नहीं पीना चाहिए अब कई लोगों के दिमाग में ये सवाल भी उचलकूत कर रहा होगा कि पानी पीने का सही समय क्या होता है इस पर कुछ लोग बोलेंगे कि सही समय देखने की क्या जरूरत है जब प्यास लगे तो पानी पीलो और अगर आप भी इसी तरह की सोच र पाएंगे और आपको दिन भर नरजी की कमी लगेगी जो लोग डाइटिंग पर होते हैं वो अकसर अपनी भूग को खत्म करने के लिए यही टेक्निक अपनाते हैं और दोस्तों इसकी वज़े से आपके शरीर में नीट्रेंट्स की कमी आने लगती है जिस कारण कमजोरी भ थोड़ा पहले एक या दूगूट पानी पी सकते हैं ताकि आपका गला गीला हो सके लेकिन आप पानी की पूरी की पूरी एक गलास गटक लें यह सही नहीं है अब हमारे कुछ प्यारे भाई बंदू तो ऐसे भी हैं जो खाना खाने के बाद खूब सारा पानी पी लेते है यह सोचकर कि इससे खाना जल्दी पढ़ जाएगा पर दोस्तों यह भी पानी पीने का अलत तरीका है अगर आप खाना खाने के बाद जादा पानी पीते हैं तो इससे खाना खराब हो जाएगा और ठीक तरह से डाईस्ट नहीं हो पाता इसलिए खाना खाने के बाद गला ग प्रक्रिया में ज्यादा समय लगेगा इसलिए खाना खाने और पानी पीने के बीच में 45 मिनिट से एक घंटे का गैप जरूर रखें एक्सपर्स की माने तो पेट में 50 फीजदी भोजन 25 फीजदी पानी और 25 फीजदी खाली जगए रहनी चाहिए आयरुवेद में कहा गया है कि सुबह उटते ही खाली फेट पानी पीने के आदर डाल लीजे ऐसा करने से शरीर के जितने भी हानी कारक ततु होते हैं वो बाहर निकल आते हैं और इसके अलावा नहाने से आधा गंटा पहले पानी पीने से ब्लड प्रेशर की उसमस्या होती है वो नहीं होती और सूने स पहले पानी पीने से हार्ट अटेक का खत्रा कम हो जाता है फिर दोस्तों पानी जहत के लिए अच्छा होता है इसके यह मतलब नहीं है कि आप दिन भर सिर्फ और सिर्फ पानी पीते रहें क्यूंकि जरुष से ज़्यादा अगर किसी भी चीज का इस्तिमाल करेंगे तो वो महानी कारक साबित हो सकती है फिर चाहे वो पानी ही क्यों ना हो सोते वक्त हमारी बाड़ी रेस्ट की कंडिशन में होती है ऐसे में पानी बिना इस्तिमाल हुए किड्नी में फिल्टर होने के लिए चला जाता है जिसकी वज़े से आपको बार बार नींद से उठकर पीएं ताकि dehydration की दिक्कत ना हो अब इतना समझाने के बाद आपको ये तो जमच आ गया होगा कि हमें ना ही बहुत जादा पानी पीना है और ना ही बहुत कम वैसे आपको बता दें कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पानी पीने के लिए अलाम सट करके रखते हैं कि उन्हें कब कितना पानी पीना है लेकिन आपको इतनी ज़्यादा मेहनत करनी की जरूत नहीं है आप हर दो से तीन घंटे में एक गलास पानी पीकर अपनी सेहत को स्वस्त रख सकते हैं बस ये खयाल रखें जब आप पानी पी रहे हैं तो उसे धीरे धीरे पिएं और अगर फिर भी तो अपना टाइम टिबल सेट करना हैं तो ये भी कर सकते हैं कि सुबै 40% पानी पी लीजी और फिर दिन में 40% पानी पीजी और फिर रात के समय 20% पानी पीना ठीक रहेगा ताकि आपको आथी रात को नेंत से उठकर टौलिट का मुणा देखना पड़े अब कई लोग ये भी बरतन में पानी भर कर रख दें और फिर सुबह उठकर उसे पी लें जिससे आपका पाचन तंत्र बहुती बढ़िया तरीके से काम करेगा और आपकी सिहत भी स्वस्थ बनी रहेगी क्यूंकि ताबी के अंदर ऐसे कई सारी गुड़कारी चीज़े होती हैं जो पानी में रात करना न भूलें देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनी है